हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं रेशु एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Reshu's Vlogs में। सो फ्रेंड, जैसे कि आप सबको पता चल ही गया है कि 19 नवंबर को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है और ये दूसरा चंद्र ग्रहण है। जैसे मैंने एक पहले वीडियो बनाया हुआ था तो आप सबके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि मैम चंद्र ग्रहण में क्या क्या कर सकते हैं, क्या हम लेट सकते हैं, बैठ सकते हैं, खड़े हैं, तो क्या क्या करना चाहिए चंद्र ग्रहण के दौरान। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपके कुछ ऐसे ही सवालों को उठाया हुआ है और उनके जवाब देने की कोशिश की है कि आपको ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ठीक है, मतलब आप सो सकते हैं, सुसु पार्टी कर सकते हैं, ये सारी बातें इस वीडियो में मैंने कवर की हैं। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, साथ में इसकी टाइमिंग भी मैं आपको क्लियर करूंगी और ये भी बताऊंगी कि ये कहाँ कहाँ दिखाई देगा, क्या इसकी एग्जैक्ट टाइमिंग रहेगी भारत में और वगैरह वगैरह, सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एक एक बात अच्छे से समझिएगा और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं ना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटे है उसको भी दबा लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि शुक्रवार को 19 नवंबर है और 19 नवंबर को चंद्र ग्रहण लगने वाला है। चंद्र ग्रहण की जो इंडिया में टाइमिंग है वो ग्यारह बज के चौंतीस मिनट से स्टार्ट होकर पाँच बज के तैंतीस मिनट तक है। अब कई लोगों के इसी चीज को लेके कमेंट्स आ रहे थे कि क्या मैम ये चंद्र ग्रहण मॉर्निंग में होता है, मतलब दिन में कभी चंद्र ग्रहण लगता है। तो आप लोगों को मैं ये बता दूं कि इस ग्रहण की टाइमिंग दिन में इसलिए है भारत में क्योंकि ये भारत में सारे हिस्सों में नहीं दिखाई देगा, कुछ ही हिस्सों में दिखाई देगा। जैसे कि भारत के असम में और अरुणाचल प्रदेश साइड ये दिखाई देगा कुछ समय के लिए, ठीक है। लेकिन चंद्र ग्रहण का दिखना और लगना दोनों बात अलग होती हैं। दिखने का मतलब होता है कि ग्रहण तो लग ही रहा है, लेकिन दिखाई कहाँ दे रहा है, तो दिखाई दे रहा है जैसे मैंने आपको बता दिया कि असम और अरुणाचल प्रदेश में भारत के हिस्सों में दिखाई दे रहा है। अब कई लोग पूछ रहे हैं कि मैम क्या ये मुंबई में दिखेगा, दिल्ली में दिखेगा, जम्मू में दिखेगा, यहाँ दिखेगा, वहाँ दिखेगा। तो ये सारी चीजें जो हैं वो भारत में ही आती है ना, तो मान के तो आपको भारत के अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा। तो भारत में जो चंद्र ग्रहण की टाइमिंग बताई जा रही है ज्योतिष के अनुसार, वो सुबह के ग्यारह बज के चौंतीस मिनट से शाम के पांच बज के तैंतीस मिनट तक है। अब ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं दे रहा है भारत में, तो क्या होता है, उसका सूतक काल भी मान्य नहीं होता है। तो भारत में सूतक काल नहीं लगेगा। सूतक काल में आप जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं। सूतक काल में किसी भी चीज को, किसी भी नियम को मानने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जैसे चंद्र ग्रहण का सूतक 9 घंटे पहले लग जाता है, तो 9 घंटे पहले ग्रहण की टाइमिंग के आपको कोई भी नियम मानने की जरूरत नहीं है, उस टाइम आप सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है।
अब ज्योतिष शास्त्र मानता है कि क्या होता है कि नॉर्मल इंसान को जब चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं दे रहा है तो सावधानियां रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन गर्भवतियों को स्पेशल सलाह दी जाती है, मतलब प्रेग्नेंट लेडी को स्पेशल सलाह दी जाती है कि उनको ग्रहण के दौरान चाहे वो इंडिया में दिखाई दे या ना दिखाई दे, उनको कुछ सावधानियां जरूर रखनी चाहिए। जैसे कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार एक स्पेशल सलाह जो गर्भवती महिलाओं को दी जाती है, ग्रहण के टाइम उनको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, उनको घर में ही रहना चाहिए, क्योंकि ग्रहण की जो रोशनी होती है वो उन पर नहीं पड़नी चाहिए। अब क्या होता है कि कई लोग इन चीज़ों को मानते हैं, कई लोग नहीं मानते हैं। तो जो नहीं मानते हैं इन चीज़ों को, वो वीडियो देखना यहीं पे बंद कर दीजिए, और जो इन चीज़ों को मानते हैं वो वीडियो देखना कंटिन्यू रख सकते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि कई लोग कुछ ज़्यादा ही पढ़े लिखे होते हैं तो वो इन चीज़ों को नहीं मानते हैं, लेकिन कई लोग मानते भी हैं। जैसे मेरे फैमिली में माना जाता है, ग्रहण से रिलेटेड सारे नियमों को माना जाता है। I think आप में से भी बहुत सी ऐसी फैमिली होंगी जो ग्रहण के नियमों को मानती हैं। तो आप लोग जो मैं नियम बता रही हूँ वो बेझिझक मान सकते हैं। जैसे कि आप लोग का सवाल आ रहा था कि क्या ग्रहण में सो सकते हैं? हाँ जी, तो आप ग्रहण में सो सकते हैं। जैसे कि जो ये ग्रहण लगने वाला है 19 नवंबर को चंद्र ग्रहण, उसका ज़्यादा प्रभाव नहीं माना जा रहा है, इसीलिए आप ग्रहण के टाइम पे सो सकती हैं। मतलब कि घर के अंदर रहना है आपको, घर के अंदर रह के आप कुछ भी कर सकती हैं, आप सो सकती हैं, कुछ खा भी सकती हैं, कुछ पी भी सकती हैं। जैसे मैंने आपको बताया ना कि कुछ तुलसी के पत्ते डालकर आप कुछ भी खा पी सकती हैं। अब क्या होता है कि एक बात और मैं आपको बता दूं कि कई घरों में मेरे पास खुद कमेंट्स आए हैं, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि ग्रहण के दौरान उनके घर वाले पूरे ग्रहण के टाइमिंग तक उनको खड़ा रखते हैं, प्रेग्नेंट लेडी को, कि कहीं बच्चे को कोई दिक्कत ना हो जाए तो खड़ा रखते हैं। यार ये गलत है, इतना नहीं मानना चाहिए। मानो एक हद तक मानो जितना बन सके, लेकिन किसी को तकलीफ दे के ऐसे नियम उसके ऊपर लागू करना वो शायद सही नहीं है। एक लेडी को, आप प्रेग्नेंट लेडी को, वो ऑलरेडी कमज़ोर है और ऑलरेडी उस पर काफ़ी सारी दिक्कतें फेस करती है वो 9 महीने तक, और उसको आप पूरा ग्रहण के टाइमिंग तक खड़ा रखो, ये गलत है। तो आप ऐसे वैसे कोई भी नियम ना माने, आप ग्रहण में आराम से सो सकती हैं, आप लेट सकती हैं, चाहे आप सीधे लेटें, आप दाएं लेटें, बाएं लेटें, जैसे भी चाहें वैसे आप लेट सकती हैं। आप जैसे कि सुसु पॉटी है, 6 घंटे का ग्रहण है तो कोई रोक के नहीं रख सकता है, तो आप डेफिनेटली ग्रहण के टाइमिंग पे सुसु पॉटी पास कर सकती हैं। लेकिन अगर आपका जो वॉशरूम है वो आउटसाइड में है और आपको बाहर के साइड जाना पड़ता है तो आप अपनी बॉडी को अच्छे से कवर करके चले जाएं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है। लेकिन ग्रहण के दौरान ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको वॉकिंग करनी चाहिए, खड़े रहना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, वो ऐसा कुछ नहीं करना है। आप सो सकते हैं, अगर आपको दिन में नींद नहीं आती है आप टीवी देख सकते हैं, फ़ोन चला सकते हैं, आप बुक्स पढ़ सकते हैं, धार्मिक ग्रंथ पढ़ सकते हैं, या फिर आप भगवान का नाम ले सकते हैं। उतने टाइम में जो भी आप करना चाहें वो कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि ग्रहण का जो टाइम चल रहा है उस टाइम आपको भगवान की मूर्ति को नहीं छूना है, ठीक है। आप ऐसे ही मन में अपने कर सकते हैं, जैसे कि मुंह में तुलसी का पत्ता देकर आप पूरे छः घंटे तक रख सकते हैं, ग्रहण की जो टाइम है उतने टाइम तक रख सकते हैं। ऐसे कुछ नियम कर सकते हैं। एक नारियल अपने पास रख सकते हैं जिससे कि ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ता है। बस एक बेसिक ये रूल होते हैं, जैसे कि सुई धागा का इस्तेमाल नहीं करना है, चाकू छुरी का इस्तेमाल नहीं करना है। तो यही बेसिक नियम होते हैं जो आपको पालन करने होते हैं ग्रहण में। बाकी केवल ये आपको ही पालन करने होते हैं, आपके फैमिली मेंबर्स को इन नियम को मानने की कोई भी जरूरत नहीं है, आपके हस्बैंड किसी को भी मानने की जरूरत नहीं है। केवल आपको ही घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए ऐसे टाइम पे। बाकी आपके घर वाले कुछ भी कर सकते हैं ग्रहण के टाइम पे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो बेझिझक आप ग्रहण के टाइमिंग पे सोइए, आप टीवी देखिए, फ़ोन चलाइए, किताबें पढ़िए, जो भी वर्क करना चाहते हैं, आप ऑफिस वर्किंग है, लैपटॉप पे वर्क करना चाहते हैं, आप वो कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बस अपने घर में रहिए, इतना ही आपको करने की ज़रूरत है। आप पानी पीजिए, जो भी आपका मन करे वो कीजिए। तो बस फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो से आपको थोड़ी सी हेल्प मिली होगी। तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटे उसको भी दबा लीजिए। Bye bye, thank you.